IPL 2020 में तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह और ट्रेंट बोल्ट की दमदार गेंदबाजी के बाद युवा विकेटकीपर बल्लेबाज Ishan kishan की तूफानी बल्लेबाजी के बदौलत मुंबई इंडियंस की टीम ने दिल्ली कैपिटल्स को 9 विकेट से हरा दिया है। इस करारी हार के बाद दिल्ली कैपिटल्स की टीम की मुश्किलें बढ़ गई हैं। आपको बता दें, अब तक खेले कुल तेरह मैचों में दिल्ली कैपिटल्स की टीम की यह छठी हार है। हालांकि अभी भी कुल सात मैचों में जीत के साथ दिल्ली कैपिटल्स तीसरे नंबर पर मौजूद है। अब प्लेऑफ में जाने के लिए दिल्ली कैपिटल्स की टीम को दो नवंबर को आरसीबी के खिलाफ होने वाले मैच में हर हाल में जीत हासिल करना होगा। पहले बल्लेबाजी करने उतरे स्टार बल्लेबाज शिखर धवन से दिल्ली कैपिटल्स की टीम को तूफानी पारी की उम्मीद थी। इस बार आईपीएल में शिखर धवन दो शतक भी जड़ चुके हैं, लेकिन मुंबई इंडियंस के गेंदबाजों के सामने शिखर धवन की एक न चली। पहले ओवर में ही शिखर धवन शून्य रन पर आउट हुए। इसके बाद ऋषभ पंत और श्रेयस अय्यर ने कुछ देर तक संघर्ष किया, लेकिन यह दोनों दिग्गज बल्लेबाज भी सस्ते में आउट हो गए। निर्धारित बीस ओवर में दिल्ली कैपिटल्स की टीम मात्र एक सौ दस रन ही बना सकी। इसके बाद मुंबई इंडियंस की तरफ से बल्लेबाजी करने उतरे युवा विकेटकीपर बल्लेबाज Ishan kishan ने शानदार बल्लेबाजी की। किशन की ताबड़तोड़ तूफानी बल्लेबाजी के सामने दिल्ली कैपिटल्स के दिग्गज गेंदबाज भी बेबस नजर आए। जी हां, किशन की ताबड़तोड़ तूफानी बल्लेबाजी देखकर एक समय ऐसा लग रहा था कि किशन शतक बना सकते हैं, लेकिन कम स्कोर होने की वजह से किशन यह कारनामा करने से चूक गए। बहत्तर रनों की तूफानी पारी के दौरान Ishan kishan ने आठ चौके और तीन शानदार छक्के जड़े। किशन की इस बेहतरीन पारी के दम पर मुंबई इंडियंस की टीम ने पंद्रहवें ओवर में ही जीत हासिल कर लिया। Ishan kishan की इस तूफानी पारी के बाद उन्हें टीम इंडिया में महेंद्र सिंह धोनी की जगह का सबसे बड़ा दावेदार माना जा रहा है। दोस्तों, Ishan kishan और ऋषभ पंत के बीच आप किसे टीम इंडिया में देखना चाहते हैं? कमेंट्स करके अपनी राय हमें जरूर बताएं।